So welcome all of you to my channel Aspect Vision. तो कैसे हैं आप लोग? तो SBTE के एग्जाम के ऊपर एक बड़ा अपडेट आप लोग को देने जा रहा हूं। बहुत दिनों से मैं SBTE के ऊपर कुछ नहीं बोल रहा था क्योंकि मुझे पता था कि स्टूडेंट लोग अपना तैयारी कर रहे हैं एग्जाम का, जो उनका आगामी एग्जाम है जो जनवरी में आपका लास्ट जनवरी से स्टार्ट होने जा रहा है, सभी लोग अपना अपना तैयारी कर रहे हैं। तो मैं नहीं चाहता था कि ऐसा कुछ आप लोग के ऊपर अपडेट दे के आप लोग का डिस्ट्रैक्ट करूँ आप लोग को, ताकि क्यों होता है ऐसा ही न्यूज़ जब आते हैं तो स्टूडेंट लोग को थोड़ा इफेक्ट पड़ता है पढ़ाई पे, वो लोग अपना पढ़ाई थोड़ा ढील दे देते हैं, ठीक है। तो ऐसा मैं नहीं चाह रहा था, इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना रहा था। बट आज बहुत बड़ा अपडेट निकल के आया है जो मैं अपडेट आप लोग को बताने जा रहा हूं। सबसे पहले जो क्वेश्चन है हम लोग के पास कि क्या एग्जाम डेट एक्सटेंड होगा, ठीक है, क्या एग्जाम डेट एक्सटेंड होगा, यही क्वेश्चन है सबसे बड़ा अभी हम लोग के पास। दूसरा, क्या ऑनलाइन भी हो सकता है एग्जाम, क्योंकि हमारे एसोसिएशन जो है लगातार प्रयास में है कि ऑनलाइन एग्जाम हो, आंदोलन हो रहा है, सारा चीज़ ट्विटर ट्रेंड बहुत चीज़ वो लोग कर रहे हैं, तो आप लोग भी सपोर्ट करें। दूसरी बात, आज जो सबसे बड़ा अपडेट निकल के आया है कि SBTE बोर्ड की मीटिंग होने जा रही है, जिसमें कि 99% क्लियर हो जाएगा कि आपका एग्जाम जो है उसी टाइम में होगा जो आपको शेड्यूल दिया गया है, या फिर वो डेट एक्सटेंड होगा। ये SBTE का मीटिंग होने जा रहा है। तो कब होगा मीटिंग वो मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं इसी वीडियो में। दूसरी बात, एग्जाम के ऊपर पूरी तरीके से कोरोना का साया छाया हुआ आप लोग सभी लोग जा रहे हैं, जान रहे हैं कि अभी आपका कॉलेज ओपन हो गया था, आप लोग पढ़ रहे थे, अपना सब चीज़ हो रहा था। अगेन ओमिक्रॉन जो कि कोरोना के वेरियंट है वो आ चुका है और पूरी तरह से बिहार में जो है आप लोग को मालूम होगा कि सारे शिक्षण संस्थान को बंद कर दिया गया है, कोचिंग हो, कॉलेज हो, सभी चीज़। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहला जो आप हम लोग का क्वेश्चन है कि क्या ऑनलाइन एग्जाम संभव है बिहार में? तो आप लोग को मालूम होगा कि पूरे बिहार में अभी यही लगा हुआ है, एकेयू हो, SBTE हो, सब लोग लगे हुए हैं कि एग्जाम आपका ऑनलाइन हो। बट देखिए, बिहार में ऑनलाइन एग्जाम संभव <clears throat> अभी के स्थिति के हिसाब से नहीं है। क्यों नहीं है, इसके पीछे रीजन है। यूपी बोर्ड ने डाल दिया है कि वो एग्जाम ऑनलाइन लेंगे, लेकिन बिहार में अभी इसलिए संभव नहीं है क्योंकि इस बिहार के पास प्रॉपर सॉफ्टवेयर डेवलप नहीं है, और डेवलप कराने में उन्हें कम से कम जो है ना 30 से 40 दिन गए। कोई भी अगर आप कोई भी सीएस ब्रांच से होंगे या कहीं से भी होंगे, आप लोग को मालूम होगा कोई भी सॉफ्टवेयर न्यू डेवलप करने में अप्रॉक्स 30 से 40, वो भी इतना बड़ा सॉफ्टवेयर जिसमें अप्रॉक्स 5 से 10 हज़ार स्टूडेंट एक साथ एग्जाम देंगे, वो सॉफ्टवेयर बनाने में एटलीस्ट 30 से 45 दिन का टाइम लगेगा। उतना टाइम SBTE बोर्ड के पास नहीं है। हालांकि फिर भी मैं अगेंस्ट नहीं हूं इस चीज़ के लिए, अगर ये चीज़ होता है, पहल होता है तो काफ़ी अच्छा बात है, आगे इन फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। बट फिलहाल ये संभव नहीं है। तो ऑनलाइन एग्जाम के लिए आप लोग अपना स्टडी को इफेक्ट ना लें, ठीक है, अपना जिस हिसाब से आप तैयारी कर रहे हैं वो करते रहें। दूसरी बात, एक क्वेश्चन है आप लोग के बीच में, क्या एग्जाम डेट एक्सटेंड होगा? देखिए, अभी तक का जो करंट सिचुएशन है, अभी तक का करंट सिचुएशन में लगभग आप लोग का तय रखिए कि एग्जाम डेट एक्सटेंड होने के चांसेस हैं, ठीक है, एकदम एग्जाम डेट एक्सटेंड होने के चांसेस हैं। जो अब एग्जाम डेट आप लोग का दिया गया है उसमें थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाएगा। ये जो एक्सटेंशन क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आज जो एक बात सामने निकल के आई है कि एसबीटी बोर्ड का हमारा मीटिंग है, ठीक है, एसबीटी बोर्ड का आपका मीटिंग होने जा रहा है। किसके किसके साथ मीटिंग होने जा रहा है ये आप लोगों को मैं बता दूं। जितने भी पूरे बिहार में पॉलिटेक्निक कॉलेजेस हैं, ठीक है, चाहे वो जीपी हो या फिर एनजीपी हो या फिर जो भी है, वोमेन्स पॉलिटेक्निक कॉलेज हो या प्राइवेट हो, सभी पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूशन के प्रिंसिपल के साथ एसबीटी बोर्ड ने मीटिंग अनाउंस किया है, जो कि ये थोड़ा सा अंदर से खबर आया था और ये एक्यूरेट खबर है, ऐसा नहीं है कुछ भी मन से बोल रहा हूं, ठीक है। तो ये मीटिंग जो आप लोग का होने जा रहा है 15 से 17 के बीच में होने जा रहा है, ठीक है, 15 से 17 जनवरी के बीच में होने जा रहा है। इस मीटिंग में एकदम साफ हो जाएगा कि आपका एग्जाम उसी टाइम में होगा जो टाइम आप लोग को एसबीटी बोर्ड दी है, या फिर उसे एक्सटेंड किया जाएगा। अभी तक का जैसा कंडीशन है आप लोग को मालूम है, बिहार में डेली कोरोना के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो चांसेस हैं, काफ़ी चांसेस हैं कि डेट आपका एक्सटेंड हो, ठीक है। ऑनलाइन एग्जाम पॉसिबल मतलब बहुत ही कम चांस है, माइनर चांस है कि ऑनलाइन एग्जाम हो, बट चांसेस हैं कि एक्सटेंड हो, ठीक है, चांसेस हैं कि एक्सटेंड हो, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। और आज आपका आपदा प्रबंधन बिहार सरकार का मीटिंग है, उस मीटिंग में भी कुछ हद तक हो सकता है कुछ इंस्ट्रक्शन, कुछ गाइडलाइन जारी कर दे बिहार सरकार, तो वो गाइडलाइन जैसे आएगा उसको मैं अपडेट कर दूंगा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। लेकिन मेन जो आपका डिसीजन होने वाले, जो एसबीटी बोर्ड डिसीजन लेगी वो अपने बोर्ड मीटिंग में लेगी, और बोर्ड मीटिंग आपको 15 से 17 के बीच में होगा। लेकिन इस अंतराल आप लोग अपना पढ़ाई एकदम सुचारू रूप से जैसे आप लोग पढ़ रहे हैं उसी हिसाब से अपना पढ़ाई अपना जारी रखें, पढ़ाई पे थोड़ा सा भी इफेक्ट नहीं आने दें, ठीक है। और कुछ बच्चे पिछला वीडियो जब मैं डाल रहा था तो कमेंट कर रहे थे प्रमोशन, प्रमोशन, अब कितनी बार प्रमोशन चाहिए आपको, अब कितनी बार प्रमोशन चाहिए? दो बार आप ऑलरेडी प्रमोट हो चुके हैं जो बच्चे फिफ्थ में होंगे, ठीक है, सेकंड वाले एक बार हुए हैं। तो अब देखिए टेक्निकल संस्थान है, टेक्निकल शिक्षा है, इसमें प्रमोशन के लिए आप लोग उतना नहीं सोचिए, और प्रमोशन होगा भी नहीं, एट एनी हाउ नहीं होगा, चाहे एग्जाम आपका 4 महीने बाद ले या 5 महीने बाद ले, इस बार प्रमोशन संभव ही नहीं है। इसलिए आप लोग ये सब चीज़ें कमेंट ना करें, ठीक है, और अपना पढ़ाई एकदम जारी रखें। आपका एग्जाम होगा, हो सकता है एसबीटी बोर्ड अगर सारा इस परिस्थिति जो अभी है थोड़ा सा सामान्य हो जाए, क्योंकि देखिए गृह विभाग का जो नोटिस आया था उसमें साफ-साफ कहा गया था कि आपके जितने भी शिक्षण संस्थान है सारे बंद कर दिए जाए, बट आपका एग्जाम लिया जाए, ऐसा साफ-साफ बोला गया था, गाइडलाइन में बोला गया था ना। दूसरी बात, बिहार बोर्ड, बिहार बोर्ड का जो एग्जाम हो रहा है आपका ट्वेल्थ का हो टेंथ का हो, उस एग्जाम को पोस्टपोन नहीं किया गया, उसका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है और वो एग्जाम अपने टाइम पे है। मैं फैक्ट बता रहा हूँ, जो जो पॉइंट है, जो जो अभी का पॉइंट है वो पॉइंट मैं आप लोग के सामने रख रहा हूँ, ठीक है। और वो आपका बिहार बोर्ड का एग्जाम जो है वो एकदम अपने टाइम पे होने जा रही है, ठीक है, अपने टाइम जो आपको शेड्यूल दिया गया है बिहार बोर्ड के द्वारा उसी शेड्यूल्ड टाइम में हो रहा है। तो ये एक कह सकते हो निगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है कि जब बिहार बोर्ड ले सकती है तो एसबीटी भी ले सकती है, ठीक है। लेकिन फिर भी अभी चांसेस हैं, काफ़ी चांसेस हैं कि आपका पर डेट जो है एग्जाम का वो थोड़ा सा जो है एक्सटेंड हो। अब एक्सटेंड मान लीजिए हुआ, ठीक है, सपोज कीजिए मान लीजिए एक्सटेंड हुआ तो कब तक होगा, क्योंकि कोरोना तो अभी तुरंत खत्म नहीं होने वाला है। तो देखिए एक्सटेंड अगर होगा भी तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन होगा एक्सटेंड, या पंद्रह से बीस दिन, इससे ज़्यादा डेट आपका एक्सटेंड एट एनी how नहीं होगा, ठीक है। अगर एक्सटेंशन की बात आई तो, अगर एक्सटेंशन नहीं हुआ तो आपको जो तारीख आपका दिया गया है एग्जाम का सत्ताईस से है, उसी तारीख में आपका एग्जाम होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चांसेस उसके कम नजर आ रहे हैं अभी तक के में, ठीक है। लेकिन दूसरा यहाँ ऑनलाइन एग्जाम का चांसेस नहीं है, क्योंकि आप लोग खुद समझ रहे हो, क्योंकि उसके लिए एक प्रॉपर पोर्टल चाहिए। और दूसरी बात, ऑनलाइन एग्जाम क्या एमसीक्यू का लेगी सरकार? नहीं ना, टेक्निकल इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे हैं आप, एमसीक्यू का तो ऑनलाइन एग्जाम ले नहीं सकती है। लेगी किस चीज़ का? सब्जेक्टिव सारे चीज़ रहेंगे और वो पॉसिबल नहीं है। आप लोग का कॉलेज का इंटरनल एग्जाम होता होगा ऑनलाइन, तो आप लोग जानते होंगे क्या परिस्थिति होता होगा। एक बच्चे लिखते हैं, उसी को सभी लोग स्कैन करके चार जगह गूगल मीट में या फिर जहाँ पे भी जमा होता है गूगल क्लासरूम में जमा हो जाता है। तो वो सब चीज़ें तो आपका बोर्ड एग्जाम में आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आप लोग उसके लिए आप लोग दिमाग से निकालिए अभी ऑनलाइन एग्जाम। प्रोटेस्ट जारी है, प्रोटेस्ट होने दीजिए, ठीक है। अगर हो जाता है तो बहुत ही बेहतरीन चीज़ है ये, बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, पर चांसेस बहुत कम है क्योंकि पोर्टल इतने कम टाइम में बनना नामुमकिन है, ठीक है। दूसरी बात आप लोगों को बता दें, जैसा कि मैंने एसबीटी बोर्ड का बैठक है, उसी बैठक में आपका क्लियर हो जाएगा कि आपका डेट एक्सटेंड होगा या जो जो डेट आपको दी गई है सरकार के द्वारा उसी डेट पर आपका एग्जाम होगा। लेकिन एग्जाम होगा, इसलिए आप लोग अपना पढ़ाई एकदम जारी रखें, जोर शोर से अपना तैयारी करें। काफ़ी कम टाइम बच गया अब, सभी सब्जेक्ट का अच्छे से तैयारी करें और Aspect Vision की पूरी टीम की तरफ से सभी को ऑल द बेस्ट है। जो बच्चे आपके सेकंड सेमेस्टर में हैं, जो बच्चे फिफ्थ सेमेस्टर में हैं, जो बच्चे सिक्स्थ में हैं, जो बच्चे फोर्थ में हैं, ठीक है, तो सभी को, और जिनका जिनका कैरी बैकलॉग है, किसी पेपर में कैरी है, किसी पेपर में बैक है, तो उन सभी का भी एग्जाम अभी ही होने वाला था, आप लोगों को जैसा मालूम होगा, वो लोग भी अपना प्रिपरेशन अच्छे से जारी रखें, बिल्कुल भी अपना जो प्रिपरेशन आप कर रहे हैं उसमें ढील ना दे, थोड़ा सा भी ढील ना दे। एग्जाम कभी भी हो, आपको पढ़ना तो है ही, तो अपना पढ़ाई अच्छे से जारी रखे और एग्जाम जब भी होगा आपको देना है, ठीक है। तो चांसेस हैं कि डेट एक्सटेंड हो सकता है, लेकिन ये भी चांसेस है कि डेट एक्सटेंड नहीं भी हो सकता है। जो भी होगा एसबीटी बोर्ड के बैठक में क्लियर हो जाएगा, उसके ऊपर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को शेयर करें। Thank you so much all of you यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आ गया होगा। So thank you so much all of you, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a great day.